स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे से YouTube channel M S twelfth institute में। आज के जो इस क्लास में हम लोग करेंगे क्लास twelfth Chemistry का पहला मॉडल सेट का क्लास करेंगे, जो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही खास है। तो जितने भी स्टूडेंट अगर क्लास ट्वेल्थ का फाइनल बोर्ड एग्जाम दो हज़ार चौबीस में देना चाहते हैं तो आप लोग जो इस क्लास को अच्छे से देख लीजिएगा दोस्तों, इसमें आपका बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न है, ठीक है। तो चलिए हम लोग जो है क्लास को शुरू करते हैं दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले जो भी स्टूडेंट चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलते रहे। और जो भी स्टूडेंट को पी डी एफ चाहिए आप लोग टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाइएगा दोस्तों, वहां पर जो है आप सभी को पी डी एफ दे दिया जाता है, यानी क्लास खत्म होने के बाद, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि विद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है। देखिए विद्युत अपघटन में जो ऑक्सीकरण होता है यानी इलेक्ट्रोलाइसिस में जो ऑक्सीडेशन होता है तो वो किस पर होता है, तो आप सभी को याद रखना है वो एनोड पर होता है, ठीक है दोस्तों। विद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण किस में होता है तो वो एनोड पर। इसका right answer option number A. Next question चलते हैं दूसरा नंबर। दूसरा नंबर क्या पूछा गया है कि तनुता बढ़ाने पर मोलर चालकता। देखिए तनुता अगर बढ़ेगा तो मोलर चालकता क्या होता है, तो आप सभी को याद रखना है तनुता बढ़ाने पर मोलर चालकता बढ़ता है, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। हर एक क्वेश्चन आप सभी याद रखिएगा दोस्तों, इसमें पूछा गया क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा नंबर, सेल स्थिरांक का मात्रक है। देखिए सेल स्थिरांक का जो ऐसा यूनिट होता है तो वो क्या होता है, तो आप सभी को याद रखना है सेल स्थिरांक का ऐसा यूनिट होता है वो कूलाम पर मीटर होता है, ठीक है। इसका right answer option number A. Next question चलते हैं चार नंबर। चार नंबर क्या पूछा गया है कि विद्युत रासायनिक सेल में एनोड होता है। तो बताइए विद्युत रासायनिक सेल में जो एनोड होता है तो वो क्या होता है, the anode in an electrochemical cell is, तो वो क्या होता है, यानी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में जो एनोड होता है तो वो क्या होता है, तो आप सभी को याद रखना है वो जो होता है ना वो ऋणात्मक होता है दोस्तों। और अगर यहीं पर पूछ देता कि विद्युत रासायनिक सेल में कैथोड होता है तो कैथोड धनात्मक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं फाइव नंबर। फाइव नंबर क्या पूछा गया है कि प्रबल विद्युत अपघट्य वह है जो, देखिए प्रबल विद्युत अपघट्य कौन है जो क्या करता है, तो आप सभी को याद रखना है प्रबल विद्युत अपघट्य यानी strong electrolytes are those which यानी splits into ions at all dilution, यानी सभी तनुताओं पर आयनों में विभक्त हो जाते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रबल विद्युत अपघट्य वह है जो सभी तनुताओं पर आयनों में विभक्त हो जाते हैं। Next question six number. Six number क्या पूछा गया है कि फैराडे का प्रथम नियम है। फैराडे का जो प्रथम लॉ है यानी फर्स्ट लॉ है तो वो क्या है, तो आप सभी को याद रखना है फैराडे का प्रथम लॉ को जो हम लोग सूचित करते हैं वो एम बराबर जेड सी टी से हम लोग सूचित करते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा Option number B. Next question चलते हैं सेवन नंबर। सेवन नंबर क्या पूछा गया है कि वैद्युत अपघटनी सेल में जो है एनोड होता है, तो वैद्युत रासायनिक सेल में जो एनोड होता है वो ऋणात्मक होता है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि वैद्युत अपघटनी सेल में, उससे पहले क्या देखें वैद्युत रासायनिक सेल, ठीक है। अब यहाँ वैद्युत अपघटनी सेल पूछा है तो वैद्युत अपघटनी सेल में एनोड क्या होगा, तो वो एनोड जो होगा ना वो धनात्मक होगा दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं एट नंबर। एट नंबर क्या पूछा गया है, देखिए एट नंबर जो पूछा गया है कि सेल में रेडॉक्स अभिक्रिया के होने के लिए सेल का विद्युत वाहक बल होना चाहिए, यानी सेल में रेडॉक्स अभिक्रिया होने के लिए सेल का विद्युत वाहक बल क्या होना चाहिए, तो आप सभी को याद रखना है शून्य होना चाहिए, जीरो होना जरूरी है दोस्तों अगर सेल में रेडॉक्स अभिक्रिया होगा तो, रेडॉक्स रिएक्शन होगा तो, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं नाइन नंबर। नाइन नंबर क्या पूछा गया है, देखिए नाइन नंबर जो पूछा गया है कि सेल अभिक्रिया स्वतः होती है जब, यानी सेल अभिक्रिया जो है स्वयं होती है, यानी सेल रिएक्शन ओक्यूर्स यानी स्पॉन्टेनियसली when, तो वो क्या ये कब होता है, तो आप सभी को याद रखना है ये सेल अभिक्रिया स्वतः होती है जब उनकी जो है यानी डेल जी ऋणात्मक हो, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं आप लोग लाइव लाइव चैट या फिर कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिएगा। देखिए एस सी मतलब सरल इकाई सेल में समन्वय संख्या होती है, तो देखिए सिंपल यूनिट सेल में जो यानी कोऑर्डिनेशन नंबर होती है ना तो वो सिक्स होती है दोस्तों, और इनमें अगर परमाणु की संख्या पूछे तो परमाणु की संख्या एक होती है, ठीक है। एस सी में जो परमाणु की संख्या होती है वो एक होती है और उसमें जो कोऑर्डिनेशन की संख्या होती है वो सिक्स होती है। और एच सी पी में भी पूछे जाते हैं ज़्यादातर, तो एच सी पी में कोऑर्डिनेशन बारह होता है और उनमें जो परमाणु एटम एटॉमिक नंबर जो होता है वो सिक्स होता है, ठीक है दोस्तों। और बी सी सी में पूछे तो बी सी सी में कोऑर्डिनेशन संख्या जो होता है वो आठ होता है और उनमें जो परमाणु की संख्या होता है वो दो होता है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों इलेवन नंबर। इलेवन नंबर क्या पूछा गया है, देखिए eleven number most important question है, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में कौन जो है फ्रेंकल दोष और शोटकी दोष दोनों प्रदर्शित करता है, तो फ्रेंकल दोष और शोटकी दोष जो प्रदर्शित करता है वो ए जी बी आर करता है, जिसे हम लोग जो है सिल्वर ब्रोमाइड कहते हैं। क्या बोलते हैं, सिल्वर ब्रोमाइड का जो सूत्र होता है वो ए जी बी आर होता है, ठीक है। ए जी बी आर को हम लोग जो है क्या बोलते हैं, यानी सिल्वर ब्रोमाइड बोलते हैं। और ये क्वेश्चन आपको बार बार पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में कौन फ्रेंकल दोष और शोटकी दोष दोनों प्रदर्शित करता है, तो वो A G B R. Next question बारह नंबर, बारह नंबर क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन एक अक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण है, इनमें से कौन है जो अक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण है, यानी एमोर्फस सॉलिड का उदाहरण है, तो वो है कांच, ठीक है दोस्तों। कांच जो है वो एक क्या है, एमोर्फस सॉलिड का उदाहरण है। इसका right answer option number C. Next question तेरह नंबर कि बेरावादार ठोस का उदाहरण है, इनमें से जो है बेरावादार ठोस का उदाहरण कौन है, तो आप सभी को याद रखना है बेरावादार ठोस का उदाहरण इनमें से जो है वो है रबर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं चौदह नंबर। चौदह नंबर क्या है कि फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट में किसका आवश्यक घटक होता है? तो फोटोग्राफिक प्लेट में भी जो काम आता है ना फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट में, तो वो सोडियम ब्रोमाइड का ही काम आता है, सॉरी सिल्वर ब्रोमाइड का ही काम आता है, जिसे हम लोग ए जी बी आर बोलते हैं। और ये जो प्रदर्शित करता है ये यानी फ्रेंकल दोष और शॉटकी दोष दोनों में प्रदर्शित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर क्या है कि अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ है, तो इनमें से कौन जो है अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करता है? तो आप सभी को याद रखना है अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ ओ टू है। ओ टू जो है वो क्या प्रदर्शित करता है? तो वो पैरामैग्नेटिज्म होता है, यानी अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं सोलह नंबर। रवा में जब इलेक्ट्रॉन ऋणायन द्वारा खाली स्थान पकड़ लिया जाता है तब कौन सा दोष उत्पन्न होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, याद रखिएगा। रवा में जब इलेक्ट्रॉन ऋणायन द्वारा खाली स्थान में पकड़ लिया जाता है तब जो दोष उत्पन्न होता है उस दोष को जो हम लोग कहते हैं वो एफ सेंटर कहते हैं। दोस्तों what defect occurs in रवा when an electron is captured by an anion in the vacant space is called F center. Next question चलते हैं सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्या पूछा गया है कि निम्न में कौन लौह चुंबकत्व का उदाहरण है? इनमें से कौन है जो लौह चुंबकत्व का उदाहरण है? तो वो C R O two, C R O two यानी क्रोमियम ऑक्साइड जो है वो लौह चुंबकत्व प्रदर्शित करता है, फेरोमैग्नेटिज्म होता है। ठीक है, ये एक जो है एग्जाम्पल है फेरोमैग्नेटिज्म का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अठारह नंबर। अठारह नंबर क्या पूछा गया है कि सरल घनीय जालक में संकुलन क्षमता होती है, तो बताइए सरल घनीय जालक में जो संकुलन क्षमता होती है तो वो कितना होती है? तो आप सभी को बता दें सिंपल क्यूबिक सेल में जो यानी संकुलन क्षमता होती है ना वो बावन परसेंट होती है दोस्तों। ठीक है, याद रखिएगा, इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं नाइनटीन नंबर। नाइनटीन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में एट रेशियो एट उपसह संयोजक संख्या का उदाहरण है, तो इनमें से किसका जो है एट रेशियो एट उपसह संयोजन उदाहरण है? तो वो सी एस सी एल यानी सीजियम क्लोराइड का जो एग्जाम्पल है। Which of the following of an example of eight ratio eight coordination, तो वो सी एस सी एल मतलब कि सीजियम क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं twenty number, most important question है, परासरणी दाब तब बढ़ता है जब क्या होता है? तो आप सभी को याद रखना है दोस्तों, परासरणी दाब तब बढ़ेगा जब यानी उनका जो तापक्रम है बढ़ता है। ठीक है दोस्तों, जब उनका तापक्रम बढ़ेगा तो वो परासरणी दाब भी जो है बढ़ने लगता है। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा option number A. Next question चलते हैं ट्वेंटी वन नंबर। ट्वेंटी वन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है? इनमें से कौन है जो यानी टेम्पर से यानी टेम्परेचर से जो है इफेक्ट नहीं होता है? तो वो मोललता, मोललिटी जिसे हम लोग बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, ये ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, नीचे देख सकते हैं आप, नीचे क्या है कि ऑप्शन नंबर डी में मोललता, मोललता जो है वो है वो है जो यानी ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है, ठीक है, टेम्परेचर से इफेक्ट नहीं होता है। Next question twenty two number, शुद्ध जल का पी एच मान होता है, तो शुद्ध जल का जो पी एच मान होता है वो सेवन होता है। इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question twenty three number कि समुद्र जल का परिसारिक दाब लगभग लगभग होता है। देखिए समुद्र जल का जो परिसारिक दाब होता है ना लगभग, तो वो कितना होता है, तो आप सभी को याद रखना है समुद्र जल का परिसारिक दाब जो होता है वो तीस ए टी एम होता है, और परासरण दाब का जो एस आई यूनिट होता है ना वो ए टी एम से हम लोग निरूपित करते हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ट्वेंटी फोर नंबर। ट्वेंटी फोर क्या है कि निम्नलिखित में से कौन अनुसंख्यक के गुणधर्म नहीं है, तो इनमें से कौन है जो अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है, तो आप सभी को बता दें हिमांक का अवनमन, क्वथनांक उन्नयन और वाष्प दाब का सा, सापेक्ष अवनमन, उसके बाद एक और है परासरण दाब। ये चार जो है वो एक अनुसंख्यक गुणधर्म है, ठीक है। लेकिन ऑप्टिकल एक्टिविटी जिसे प्रकाशिक सक्रियता बोलते हैं वो जो है यानी अनुसंख्यक के गुणधर्म नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर। ट्वेंटी फाइव क्या है कि कौन सी सांद्रण इकाई ताप से स्वतंत्र होती है, तो इससे पहले बताया कि मोललता जो होता है वो ताप से कोई इफेक्ट नहीं होता, उन उन पर जो है ताप का कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता है, तो इसीलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, मोललता। मोललता जो है वो ताप से स्वतंत्र होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर, मानव रक्त का पी एच मान होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें हर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो बहुत सारे टीचर भी इनमें गलत बता देते हैं, तो आप लोग को कंफ्यूजन नहीं कंफ्यूज नहीं होना है दोस्तों। मानव रक्त का जो पी एच होता है ना वो सेवन पॉइंट फोर होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा option number C. Next question twenty seven number, twenty seven क्या है कि एच सी एल और एच टू ओ के स्थिर क्वाथी मिश्रण में होगा। पूछा गया क्वेश्चन है एच सी एल और एच टू ओ के स्थिर क्वाथी मिश्रण में जो होता है वो क्या होता है, तो वो twenty point two percent H C L होता है। इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं twenty eight number, most important question है दोस्तों, इसमें आपका टू मार्क्स का भी कभी कभी पूछ देते हैं ये क्वेश्चन कि दो द्रवों का एक मिश्रण जो स्थिर संगठन पर उबलता है कहलाता है। तो आप सभी को बता दें दो द्रवों का एक मिश्रण जो स्थिर संगठन पर उबलता है उसे एजोट्रोप कहते हैं। और कभी कभी टू मार्क्स में ऐसे पूछ पूछ देता है कि एजोट्रोप क्या है, एजोट्रोप का परिभाषा दे, तो आप सभी को याद रखना है एजोट्रोप वह है जो दो द्रवों का एक मिश्रण जो स्थिर संगठन पर उबलता है उसे हम लोग एजोट्रोप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं twenty nine number. Twenty nine क्या है कि पहाड़ों पर जल का क्वथनांक कम हो जाता है क्योंकि, तो देखिए यानी पहाड़ों पर जो है जल का क्वथनांक कम जो हो जाता है वो क्यों हो जाता है, तो आप सभी को याद रखना है वहाँ पर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, वायुमंडलीय दाब जो होता है वह कम होता है, ठीक है, इसका इसीलिए जो है वहाँ पर जो है जल का क्वथनांक कम हो जाता है। इसका right answer option number A. Next question thirty number, यानी कोई भी शून्य कोटि की अभिक्रिया की दर क्या होती है, तो देखिए दोस्तों शून्य कोटि की जो यानी जीरो ऑर्डर रिएक्शन की जो रेट होती है ना वो हमेशा क्या होता है, तो वो निश्चित होती है, ठीक है दोस्तों। इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं thirty one number. Thirty one क्या पूछा गया है कि निम्न में से किस समीकरण द्वारा त्वरित त्वरित होती है, तो आप सभी को याद रखना है इनमें से कौन सा समीकरण है जो यानी त्वरित त्वरित बताया गया है, तो आप सभी को याद रखना है दोस्तों वो वो जो समीकरण है वो है minus D C upon D T है, ठीक है। इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। Next question thirty two number most important question है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए टी हाफ का मान होता है। तो देखिए प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए जो यानी टी हाफ का जो मान होता है, यानी the value of T half for a first order reaction is, तो वो होता है zero point six nine three upon K होता है, जो आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, ठीक है। इसका right answer option number B होगा। Next question thirty three number thirty three क्या पूछा गया है कि शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक होती है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए जो वेग स्थिरांक होती है ना दोस्तों, तो आप सभी को याद रखना है वो जो होती है तो वो क्या होती है, तो आप सभी को याद रखना है दोस्तों शून्य कोटि की पूछा है, और प्रथम कोटि की वो जो होता है वो क्या होता है, तो वो प्रथम कोटि में समय इनवर्स होता है और शून्य कोटि में जो होता है वो लीटर पर सेकेंड होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर जो होगा, इसका जो राइट आंसर होगा ना वो ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों, मोल पर लीटर पर सेकेंड होता है, ठीक है। यानी इसमें क्या बोल रहा है कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, thirty four number thirty four क्या पूछा गया है कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक। तो प्रथम कोटि में आप सभी को बताया कि प्रथम कोटि में समय इनवर्स होता है और शून्य कोटि में जो होता है वो मोल पर लीटर पर सेकेंड होता है। Next question thirty five number last question देखते हैं दोस्तों कि दूसरे कोटि की अभिक्रिया के लिए इकाई होती है। तो दूसरे कोटि की अभिक्रिया के लिए जो होती है ना, तो आप सभी को याद रखना है दूसरे कोटि पूछा है तो दूसरे कोटि में जो होता है वो सेकेंड इनवर्स वन और मोल इनवर्स वन लीटर होता है, ठीक है दोस्तों, क्लियर। यानी दूसरे कोटि पूछे तो second inverse one mole inverse one litre होता है, और प्रथम पूछे समय इनवर्स वन होता है, और शून्य पूछे mole mole per litre per second होता है, ठीक है, क्लियर। तो चलिए दोस्तों हम लोग का जो है यहाँ केमिस्ट्री का फर्स्ट मॉडल सेट का टॉप थर्टी फाइव मॉडल यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो रहा है। तो जो भी स्टूडेंट को अगर क्लास अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। और इसका पी डी एफ आप सभी को आंसर की के साथ मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल में, ठीक है। तो आप लोग वहां पर ज्वाइन हो जाइएगा और आप सभी जो है एक बार इसे अच्छे से यानी पी डी एफ देख लीजिएगा दोस्तों, ताकि आप सभी को पूरी तरह से याद हो जाए, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना पढ़ाई जो है जारी रखें और अपना मेहनत जो है अच्छे से करते रहें। एग्जाम जो है बहुत ही करीब आ चुकी है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल भी रखें।